ये akashvani है। अब आप लवली निगम से समाचार सुनिए। विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर ने कहा है कि भारत और मार्शल आइलैंड्स का मैत्रीपूर्ण संबंधों का लंबा इतिहास है। मार्शल आइलैंड्स में सामुदायिक विकास की चार परियोजनाओं के कार्यान्वयन के लिए सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए गए। इस अवसर पर डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि प्रशांत क्षेत्र में ये आइलैंड्स केवल छोटे द्वीप नहीं हैं, बल्कि विशाल समुद्री देश हैं। उन्होंने कहा कि सतत विकास की खोज में प्रशांत क्षेत्र के द्वीपों को समर्थन देना भारत अपना दायित्व मानता है। विदेश मंत्री ने कहा कि जलवायु परिवर्तन, प्राकृतिक आपदाएं, गरीबी उन्मूलन और स्वास्थ्य देखभाल साझा चुनौतियां हैं जिनमें भारत और मार्शल आइलैंड्स को मिलकर निपटने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि भारत को इस संबंध में प्रशांत द्वीपों का साझेदार होने का विशेषाधिकार है। KPSharmaOli ने आज चौथी बार नेपाल के प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। राष्ट्रपति रामचंद्र पौडेल ने उन्हें राष्ट्रपति भवन की मुख्य इमारत शीतल निवास में पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। राष्ट्रपति रामचंद्र पौडेल ने नवनियुक्त 21 मंत्रियों को भी शपथ दिलाई। श्री ओली के नेतृत्व में मंत्रिमंडल में नेपाली कांग्रेस, यूएमएल, जनता समाजवादी पार्टी, जेएसपी और लोकतांत्रिक समाजवादी पार्टी एलएसपी के मंत्री शामिल हैं। नेपाली कांग्रेस के प्रकाश मान सिंह और सीपीएन यूएमएल के विष्णु प्रसाद पौडेल को उप प्रधानमंत्री बनाया गया है। राष्ट्रपति पौडेल ने नेपाल के संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर दो के तहत कल सीपीएन यूएमएल और नेपाली कांग्रेस गठबंधन के नेता चुने गए श्री ओली को प्रधानमंत्री नियुक्त किया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्री केपी ओली को नेपाल का प्रधानमंत्री बनने पर बधाई दी है। श्री मोदी ने एक संदेश में कहा कि भारत और नेपाल के बीच मित्रता को और मजबूत करने तथा द्विपक्षीय सहयोग और आपसी संबंधों को और बढ़ावा देने के लिए वे मिलकर काम करेंगे। विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर ने आरजू राणा देउबा को नेपाल के विदेश मंत्री बनने पर बधाई दी है। डॉक्टर जयशंकर ने अपने संदेश में कहा कि वो भारत और नेपाल के बीच साझेदारी को बढ़ाने के लिए उनके साथ काम करने को इच्छुक हैं। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने भारत से तीस्ता परियोजना को लागू करने का आग्रह किया है। ढाका में प्रधानमंत्री हसीना ने कहा कि चीन ने तीस्ता परियोजना के बारे में कुछ प्रस्ताव दिए हैं और इसे लागू करने की संभावनाओं का पता लगाने के लिए अध्ययन किया है। उन्होंने कहा कि भारत ने भी प्रस्ताव दिए हैं और वो भी इसे लागू करने की संभावनाओं का पता लगाने के लिए अध्ययन करेगा। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री ने कहा कि इसके लिए भारत को प्राथमिकता दी जाएगी। शेख हसीना ने कहा कि भारत तीस्ता के पानी से जुड़ा है, इसीलिए उसे ये परियोजना लागू करनी चाहिए। उन्होंने आश्वासन दिया कि बांग्लादेश भारत को इसके लिए सभी आवश्यक सुविधा उपलब्ध कराएगा।
भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी विक्रम मिस्री ने आज विदेश सचिव का कार्यभार संभाल लिया। उन्होंने विनय मोहन क्वात्रा का स्थान लिया, जिनका कार्यकाल कल समाप्त हुआ था। श्री मिस्री उन्नीस सौ नवासी बैच के अधिकारी हैं। वे राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय में उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में कार्यरत थे। श्री मिस्री ने चीन, म्यांमा और स्पेन में भारतीय दूत के रूप में भी काम किया है। गृहमंत्री अमित शाह ने आज असम, गुजरात और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रियों से बात कर बाढ़ की स्थिति का जायजा लिया। श्री शाह ने इन राज्यों में बढ़े हुए जलस्तर के बारे में जानकारी ली। गृह मंत्री ने उन्हें हर संभव सहायता देने का आश्वासन दिया। इस बीच मौसम विभाग ने आज उत्तराखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश और पूर्वी राजस्थान के अलग अलग स्थानों पर तेज वर्षा की संभावना व्यक्त की है। इस दौरान आंधी और बिजली गिरने की भी संभावना है। मौसम विभाग ने आज हरियाणा, उत्तर प्रदेश और दिल्ली के कुछ इलाकों में हल्की आंधी और बिजली गिरने के साथ मध्यम वर्षा का अनुमान व्यक्त किया है। भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रीय राजधानी में बिजली की कीमतें बढ़ने को लेकर प्रदर्शन किया। हाल ही में बिजली वितरण कंपनियों ने दिल्ली में बिजली खरीद समायोजन शुल्क को छह दशमलव सात पांच प्रतिशत से बढ़ाकर आठ दशमलव सात पांच प्रतिशत कर दिया था। अर्जेंटीना ने कोलंबिया को एक शून्य से हराकर लगातार दूसरी बार कोपा अमेरिका कप जीत लिया है। मियामी के हार्ड रॉक स्टेडियम में लॉटेरो मार्टिनेज ने अतिरिक्त समय के दूसरे हाफ में विजयी गोल किया। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।